नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों की वीडियो में। जी हां दोस्तों, यहां पर आपको देखने को मिलेगी सुबह से लेकर शाम तक की सारी के सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट के रूप में। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों जानते हैं आज की पहली बड़ी खबर, Omicron से महाराष्ट्र में आठ नए पॉजिटिव, राहुल गांधी की मुंबई रैली हुई रद्द, देश भर में कुल सत्तावन केस आए सामने। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र में एक बार फिर Omicron के आंकड़े डरा रहे हैं। राज्य में आठ नए मामले सामने आए हैं जो Omicron वेरिएंट से संक्रमित पाए गए हैं। चिंता की बात यह भी है कि ज्यादा मामले मुंबई से सामने आ रहे हैं। इन आठ मामलों में से भी सात तो माया नगरी में ही मिल गए हैं। महाराष्ट्र में Omicron से संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 28 पहुंच गया है। अभी तक मुंबई में 12, छिंदवाड़ा में 10, पुणे में 2 और डोंबिवली में एक मामला सामने आया है। राज्य सरकार ने अपनी तरफ से एयरपोर्ट पर सख्त नियम कर दिए हैं। एट रिस्क देशों के लिए क्वारंटाइन की बात भी कही गई है, लेकिन फिर भी सबसे ज्यादा मामले महाराष्ट्र में ही सामने आ रहे हैं। बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य में राहुल गांधी की रैली को भी रद्द कर दिया गया है। कांग्रेस ने खुद ही यह फैसला लिया है। महाराष्ट्र के अलावा दिल्ली, राजस्थान में भी Omicron के मामले तेजी से बढ़ते दिख रहे हैं। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। अखिलेश यादव का दावा, यूपी चुनाव में कांग्रेस को नहीं मिलेगी एक भी सीट। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव का दावा है कि अगले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी का खाता तक नहीं खुलेगा। इंडिया टुडे के साथ एक इंटरव्यू के दौरान जब उनसे प्रियंका गांधी की रैली के बारे में पूछा तो उन्होंने यह बात कही। उन्होंने कहा कि 2007 का अनुभव काफी खराब रहा। इसके अलावा और भी मुद्दों पर उन्होंने बात कही। अखिलेश यादव से जब एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी से हाथ मिलाने के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अब कमरा फुल हो चुका है। अखिलेश यादव ने कहा कि उनकी पार्टी किसी भी राष्ट्रीय दल के साथ गठबंधन नहीं करेगी। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि यूपी की जनता राज्य में अब नई सरकार बनाना चाहती है। उन्होंने कहा कि जनता ने तय कर लिया है कि यूपी में योगी सरकार नहीं, योग्य सरकार चाहिए। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काशी दौरे को लेकर बयान देने के बाद चौतरफा घिरे सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने मंगलवार को सफाई दी। अखिलेश यादव ने कहा कि मैं पीएम नरेंद्र मोदी की लंबी उम्र की कामना करता हूं। मेरा आशय यूपी सरकार के खात्मे से था। अखिलेश यादव ने कहा कि यूपी में योगी और मोदी का समय अब चला गया है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है 2022 के विधानसभा चुनाव में कौन सी पार्टी उत्तर प्रदेश में जीतेगी? कमेंट करके अपनी राय दें। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। ममता बनर्जी बोली बीजेपी का होगा सूर्य अस्त, गोवा, यूपी और पंजाब चुनाव से होगी शुरुआत। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो ममता बनर्जी इन दिनों गोवा में ताबड़तोड़ जनसभा कर रही है।
मंगलवार को उन्होंने पणजी में एक सभा के दौरान भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि गोवा, उत्तर प्रदेश और पंजाब जैसे राज्यों से बीजेपी का सूर्यास्त शुरू हो रहा है। इन सभी राज्यों में 2022 की शुरुआत से विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। दरअसल ममता बनर्जी पणजी में एक जनसभा में बोल रही थी। यह उन्होंने औपचारिक रूप से आगामी गोवा चुनाव के लिए महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी के साथ अपनी पार्टी के चुनाव पूर्ण गठबंधन की घोषणा भी की है। पणजी में अपने दूसरे दिन बैठक में उन्होंने कहा कि गोवा की रक्षा के लिए आपको काम करना होगा। ये मत सोचो कि गोवा बहुत छोटा है, गोवा भारत है। गोवा में सूर्यास्त होता है, जब गोवा मुस्कुराता है तो भारत मुस्कुराता है। उन्होंने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि बीजेपी का सूर्यास्त गोवा, यूपी और पंजाब से शुरू हो रहा है। उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी ने लोगों को बहुत धोखा दिया है। सभी को एक साथ आना चाहिए, चाहे उनका धर्म और समुदाय कुछ भी हो। उन्होंने कहा कि गोवा को आपदा से बचाए, यह मेरा नारा है। उन्होंने ये भी कहा कि टीएमसी और एमजीपी मिलकर काम करेंगे और इस गठबंधन को आगामी चुनाव जीतने से कोई नहीं रोक सकता है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। कैप्टन की पार्टी का कांग्रेस को पहला बड़ा झटका, पूर्व सांसद और कई पूर्व विधायकों को तोड़ा। जी हां दोस्तों, पंजाब के पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कांग्रेस को पहला झटका दे दिया है। सीएम पद से इस्तीफे के बाद कांग्रेस छोड़ने वाले कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अपनी नई पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस का गठन किया है। यही नहीं, अब इस पार्टी को वह मजबूत करने में भी जुट गए हैं। इसी कड़ी में उन्होंने कांग्रेस को बड़ा झटका देते हुए पूर्व सांसद और पूर्व विधायकों को पार्टी की सदस्यता दिलाई है। कांग्रेस से सांसद रहे अमरीक सिंह अलीवाल और पूर्व विधायकों हरजिंदर सिंह ठेकेदार, प्रेम मित्तल, फरजाना आलम और राजविंदर कौर ने पंजाब लोक कांग्रेस का दामन थाम लिया है। इसके अलावा कुछ और स्थानीय नेताओं ने पंजाब लोक कांग्रेस की सदस्यता ली है। इसी बीच कांग्रेस पर कैप्टन अमरिंदर सिंह के हमले लगातार जारी हैं। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। 12 सांसदों के निलंबन पर संसद में केंद्र को घेरने की तैयारी, सोनिया ने विपक्षी दलों संग बनाई रणनीति। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने मंगलवार को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार और विपक्षी दलों के कई अन्य वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक की, जिसमें संसद के मौजूदा शीतकालीन सत्र में विपक्ष की साझा रणनीति को लेकर चर्चा की गई। सूत्रों के अनुसार सोनिया गांधी के आवास 10 जनपथ पर हुई इस बैठक में शरद पवार के साथ ही नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला, शिवसेना नेता संजय राउत और द्रमुक नेता टी आर बालू भी शामिल हुए। कांग्रेस से जुड़े सूत्रों ने बताया कि आने वाले दिनों में ऐसी और बैठकें होंगी ताकि सभी विपक्षी दलों को एकजुट किया जा सके। इस बैठक में कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी मौजूद थे। सूत्रों के अनुसार सोनिया गांधी ने इस बैठक के लिए महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन को आमंत्रित किया था। इन दोनों नेताओं ने बैठक के लिए राउत और बालू को भेजा है। सूत्रों की माने तो नेताओं ने इन मुद्दों पर आगे का रास्ता निकालने के लिए शरद पवार को राज्यसभा के सभापति वेंकैया नायडू से बात करने के लिए कहने का फैसला किया है। इसके बाद दोस्तों जानते हैं अगली खबर। Omicron को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन भी हुआ चिंतित, बोला बढ़ सकते हैं मौतों की संख्या। जी हां दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने आशंका जाहिर की है कि कोरोना के नए वेरिएंट की वजह से हॉस्पिटलाइजेशन और मौतों की संख्या बढ़ सकती है। WHO ने यह भी कहा है कि Omicron के बारे में और स्पष्ट जानकारी के लिए अभी ज्यादा डेटे की जरूरत है। WHO ने दुनिया भर के देशों से Omicron का ज्यादा से ज्यादा डेटा कलेक्शन करने की अपील भी की है। संगठन का मानना है कि Omicron वेरिएंट दुनिया में अपना असर छोड़ सकता है, लेकिन अभी इसके बारे में कोई भी बात कहना जल्दबाजी होगी। संगठन के मुताबिक जैसे जैसे डेटा सामने आते जाएंगे तस्वीर साफ होती चली जाएगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। प्रतिरोधक क्षमता को चकमा देने में माहिर है Omicron, तेजी से बढ़ सकते हैं केस। जी हां दोस्तों, नए कोविड वेरिएंट Omicron से पैदा होने वाले संक्रमण पर दुनिया भर के वैज्ञानिक रिसर्च कर रहे हैं। इसे लेकर शुरुआती रिसर्च के बाद कुछ निष्कर्ष भी सामने आने लगे हैं। इस बीच देश में जीनोम सीक्वेंसिंग से शीर्ष एक्सपर्ट डॉक्टर अनुराग अग्रवाल ने भी Omicron वेरिएंट को लेकर कई महत्वपूर्ण बातें बताई है। डॉक्टर अग्रवाल ने सीएनबीसी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में लोगों को आगाह किया है कि भले ही इस वक्त Omicron के मामले एक प्रतिशत से भी कम हैं, लेकिन परिस्थितियां तेजी के साथ बदल सकती हैं। डॉक्टर अग्रवाल सीएसआईआर के जीनोमिक्स और इंटीग्रेटिव बायोलॉजी इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर हैं। डॉक्टर अग्रवाल ने कहा कि इस वक्त देश और दुनिया में प्रभावी वेरिएंट्स Delta है। उन्होंने कहा कि Omicron वेरिएंट की संक्रामक क्षमता काफी ज्यादा है और यूनाइटेड किंगडम इसका उदाहरण है। वैक्सीनेशन भी Omicron के खिलाफ पर्याप्त सुरक्षा नहीं दे पा रही है, इसलिए संक्रमण के मामले घटना भविष्य की रणनीति हो सकती है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। लखीमपुर खीरी वॉयलेंस में गृह राज्य मंत्री के बेटे आशीष मिश्रा की मुश्किलें बढ़ी। जी हां दोस्तों, लखीमपुर हिंसा मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्र की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। मामले की जांच कर रही एसआईटी की मांग पर सीजेएम कोर्ट ने आशीष मिश्रा समेत तेरह आरोपियों पर धारा 307 लगाने का आदेश दिया है। अगर ट्रायल में आशीष मिश्रा दोषी पाए गए तो उन्हें 10 साल तक कड़ी कैद की सजा हो सकती है। मामले की जांच कर रही एसआईटी ने कोर्ट में दायर की गई चार्जशीट में लखीमपुर हिंसा को सुनियोजित साजिश करार दिया है। एसआईटी के मुताबिक इस आपराधिक घटना में आशीष मिश्रा समेत कई लोग शामिल थे। आरोप है कि इन लोगों ने योजना बनाकर किसानों को कुचलने की घटना को अंजाम दिया है।
एसआईटी की रिपोर्ट के बाद कोर्ट के आदेश पर धारा 120 बी, 307, 34 और 326 भी बढ़ा दी गई है। आपको बता दें दोस्तों, लखीमपुर के तिकुनिया में 3 अक्टूबर को आंदोलनकारी किसान सड़क पर प्रदर्शन कर रहे थे। उसी दौरान पीछे से कार के काफिले ने किसानों को कुचल दिया था। इस घटना में चार किसानों की मौत हो गई थी। घटना के बाद बाकी किसानों ने काफिले में शामिल चार लोगों को पकड़ लिया था और उन्हें पीट पीट कर मार डाला। किसानों का आरोप है कि इस काफिले की अगुवाई केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा का बेटा आशीष मिश्रा कर रहा था। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। लेकिन दोस्तों अगली खबर जानने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो में दिखाई गई खबरें अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों जान लेते हैं आज के न्यूज अपडेट्स। तो दोस्तों अगले 24 घंटों के दौरान तटीय तमिलनाडु में हल्की से मध्यम बारिश के साथ साथ एक दो स्थानों पर तेज वर्षा हो सकती है और आंध्र प्रदेश के दक्षिणी तट और आंतरिक तमिलनाडु में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और दक्षिण आंतरिक कर्नाटक में हल्की बारिश होने की संभावना जताई गई है। गिलगित बल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख और जम्मू कश्मीर के ऊपरी इलाकों में हल्की बारिश और हिमपात हो सकता है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं आज के सोने और चांदी के भाव। तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय स्तर से मिले संकेतों के कारण भारतीय सराफा बाजार में आज सोने के भाव में गिरावट देखने को मिली। हालांकि इसके बाद भी सोने के दाम सैंतालीस हजार रुपए के ऊपर बरकरार रहे। इसके उलट चांदी की कीमतों में आज उछाल दर्ज किया गया। दिल्ली सराफा बाजार में आज सोने के दाम में महज अड़सठ रुपए की कमी दर्ज की गई। वहीं चांदी की कीमतों में आज एक सौ चौवालीस रुपए की साधारण तेजी दर्ज हुई। पिछले कारोबारी सत्र के दौरान दिल्ली सराफा बाजार में सोना सैंतालीस हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए प्रति दस ग्राम पर था। वहीं चांदी साठ हजार एक सौ सात रुपये प्रति किलोग्राम पर बंद हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में आज सोना गिरकर कारोबार कर रहा था, जबकि चांदी के दाम में बड़ा बदलाव नहीं हुआ। दिल्ली सराफा बाजार में मंगलवार को निन्यानवे पॉइंट नौ ग्राम शुद्धता वाले सोने के दाम बासठ रुपये प्रति दस ग्राम की मामूली गिरावट के साथ सैंतालीस हजार दो सौ अस्सी रुपये प्रति दस ग्राम पर बंद हुए। वहीं अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी आज सोने की कीमतों में कमी और ये सत्रह सौ चौरासी डॉलर प्रति औंस पर पहुंच गया। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। महंगाई का जोरदार झटका, 10 साल के उच्चतम स्तर पर पहुंचा इन्फ्लेशन। जी हां दोस्तों, थोक मूल्य आधारित इन्फ्लेशन नवंबर में एक दशक के उच्चतम स्तर चौदह पॉइंट तेईस प्रतिशत पर पहुंच गया। इसका मुख्य कारण खनिज तेलों, बेस मेटल, कच्चे पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस की कीमतों में हुई भारी बढ़ोतरी है। अप्रैल से लगातार आठवें महीने थोक मूल्य आधारित इन्फ्लेशन डबल डिजिट में बनी हुई है। इस साल अक्टूबर में इन्फ्लेशन बारह पॉइंट चौवन प्रतिशत था, जबकि नवंबर 2020 में ये दो पॉइंट उनतीस प्रतिशत था। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। मानदेय बढ़ाने की मांग को लेकर आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की हड़ताल।
जी हाँ दोस्तों, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार के तीन साल पूरे हो गए हैं, लेकिन वादे अब भी अधूरे हैं। वादे पूरे नहीं होने पर प्रदेश में एक लाख से अधिक आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने मोर्चा खोल दिया है। सरकार से नाराज प्रदेश भर की हजारों महिलाएं राजधानी रायपुर में जुटी हैं और कांग्रेस सरकार से मानदेय बढ़ाने की मांग कर रही है। अभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को महीने में केवल 6,500 मानदेय मिलता है। मानदेय में साढ़े चार हजार केंद्र सरकार और दो हजार राज्य सरकार भुगतान करती है। कार्यकर्ताओं का कहना है कि बढ़ती महंगाई से घर की आर्थिक स्थिति खराब हो गई है और परिवार का पेट चलाना मुश्किल हो गया है। 10 दिसंबर से बूढ़ा तालाब धरना स्थल पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता साई का संयुक्त मंच के बैनर तले हड़ताल पर है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की मांग है कि मानदेय बढ़ाकर प्रतिमाह अठारह हजार रुपये किया जाए। उनकी एक अन्य मांग है कि कोरोना काल में जान गंवाने वाली कार्यकर्ताओं को प्रोत्साहन राशि भी दी जाए। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं अगली खबर का। बीएसएनएल ने जियो, एयरटेल और वीआई के प्लान्स को किया फेल, चार सौ रुपये में कम से कम 80 दिन की वैलिडिटी, डाटा कॉलिंग और बहुत कुछ। जी हां दोस्तों, सरकारी टेलीकॉम कंपनी बीएसएनएल के पास आकर्षक फायदे, फ्री कॉल और लंबी वैलिडिटी के साथ साथ आने वाले कई प्रीपेड प्लान है। आज हम आपको एक ऐसा प्लान के बारे में बताने जा रहे हैं जो लंबी वैलिडिटी और फ्री कॉलिंग करने वाले ग्राहकों के लिए बेहद शानदार है। बीएसएनएल का ये प्लान तीन सौ निन्यानवे रुपये का है और ये 80 दिनों तक की वैधता प्रदान करता है। इसके साथ ही प्लान में एक जीबी डेली डेटा, अनलिमिटेड कॉलिंग, प्रतिदिन 100 एसएमएस और 80 केबीपीएस की स्पीड से इंटरनेट मिलता है। इस प्लान के साथ यूजर बीएसएनएल की फ्लैगशिप ट्यूशन और लोकल धुन कंटेंट भी प्राप्त कर सकता है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। वनडे सीरीज से कोहली के ब्रेक पर आया बड़ा अपडेट, बीसीसीआई ने दिया यह बयान। जी हां दोस्तों, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के एक शीर्ष अधिकारी ने कहा कि टेस्ट कप्तान विराट कोहली ने दक्षिण अफ्रीका के आगामी दौरे के एक दिवसीय चरण से ब्रेक का कोई औपचारिक आग्रह नहीं किया है। कोहली सेंचुरियन में 26 दिसंबर से शुरू हो रही तीन टेस्टों की श्रृंखला में भारत की अगुवाई करेंगे। टेस्ट श्रृंखला केपटाउन में 15 जनवरी को तीसरे और अंतिम मैच के साथ खत्म होगी। इसके बाद 19 जनवरी से तीन एक दिवसीय मैचों की श्रृंखला खोली जाएगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। छह महीने में तीन साल तक के बच्चों के लिए भी बन जाएगी कोरोना वैक्सीन। जी हां दोस्तों, पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ उधार पूनावाला ने मंगलवार को कहा कि अगले छह महीनों में तीन साल से अधिक उम्र के बच्चों के लिए कोवैक्स वैक्सीन लॉन्च करेगा। भारतीय उद्योग परिसर में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए पूनावाला ने कहा कि कोवैक्स का भी अभी ट्रायल किया जा रहा है और तीन साल की उम्र तक के बच्चों में बेहतरीन रिजल्ट दिखाई दिए हैं।
कोवावैक्स अमेरिका स्थित नोवावैक्स के कोविड वैक्सीन का एक वर्जन है और एसआईआई के सीईओ ने कहा कि यह दिखाने के लिए पर्याप्त डेटा है कि वैक्सीन काम करेगी या बच्चों को कोरोना वायरस से बचाएगी। कोविड 19 वेरिएंट Omicron के साथ क्या होगा, इस पर टिप्पणी नहीं करते हुए पूनावाला ने कहा कि अब तक बच्चे इससे बहुत बुरी तरह प्रभावित नहीं हुए हैं। उन्होंने लोगों को अपने बच्चों को वैक्सीन लगवाने की सलाह दी क्योंकि वैक्सीन सुरक्षित और प्रभावी है। वर्तमान में भारत में इमरजेंसी उपयोग के लिए जाइडस हेल्थ केयर द्वारा निर्मित 12 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों के लिए केवल एक वैक्सीन को मंजूरी दी है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। 100 प्रतिशत पेपरलेस वाला देश की पहली सरकार है दुबई। हर साल बचेंगे 2700 करोड़ रुपए। जी हां दोस्तों, संयुक्त अरब इमारात के युवराज और दुबई के crown prince Sheikh Hamdan bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum ने घोषणा की कि दुबई सरकार शत प्रतिशत कागज रहित होने वाली दुनिया की पहली सरकार बन जाएगी। इसे 1.3 अरब दिरहम यानी कि 35 करोड़ डॉलर और 1 करोड़ चार चालीस लाख श्रम घंटों की बचत होगी। दुबई सरकार ने भी आंतरिक बाहरी लेन देन और प्रक्रिया पर शत प्रतिशत डिजिटल है। एक व्यापक डिजिटल सरकारी सेवा मंच इसका प्रबंधन करता है। खबरों के मुताबिक अंतिम चरण के समाप्त होने के तक पेपरलेस नीति अभी 45 सरकारी संस्थाओं में भी लागू हो गई है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। वित्तीय स्थिति खराब हुई तो बैंकों की तरह एनबीएफसी भी पीसीए की कैटेगरी में डाले जाएंगे। जी हां दोस्तों, वित्तीय स्थिति खराब होने पर बैंकों पर लगने वाला प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन की रोक अब नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनियों यानी एनबीएफसी कंपनियों पर भी लागू होगी। एनबीएफसी पर प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क 1 अक्टूबर 2022 से लागू हुआ, जिसका आधार 31 मार्च 2022 के बाद की एनबीएफसी की वित्तीय स्थिति होगी। रिजर्व बैंक ने एनबीएफसी में सुधार की कार्यवाही लागू करने के लिए तीन जोखिमों की सीमाएं परिभाषित की हैं। डिपॉजिट लेने वाली एनबीएफसी पर ही नए नियम लागू होंगे और हर दिन हर तीन साल में इसकी समीक्षा की जाएगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। अब एटीएम से कैश निकालना होगा महंगा, फटाफट चेक करें नए चार्जेस। जी हां दोस्तों, साल 2021 अब खत्म होने वाला है। इस साल महंगाई ने कई नए रिकॉर्ड बनाए हैं। हालांकि नया साल भी महंगाई के साथ ही शुरू हो रहा है। आपको बता दें कि साल 2022 से एटीएम से कैश निकालना और महंगा होने वाला है। अगले महीने यानी जनवरी की पहली तारीख से ही मुफ्त एटीएम ट्रांजैक्शन लिमिट पार करने पर एटीएम यूजर्स को ज़्यादा चार्जेस देना होगा। आरबीआई ने 1 जनवरी 2022 से फ्री मंथली लिमिट के बाद कैश और नॉन कैश एटीएम ट्रांजैक्शन के लिए चार्ज बढ़ाने की इजाज़त दे दी थी।
एक्सिस बैंक ने बताया कि रिजर्व बैंक की गाइडलाइन के अनुसार एक्सिस बैंक या दूसरे बैंकों के एटीएम में फ्री लिमिट के अपर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की फीस इक्कीस रुपए प्लस gst होगी। ये संशोधित दरें 1 जनवरी 2022 से प्रभावी होंगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। इंतजार की घड़ी हुई खत्म, 15 नवंबर से डिलीवर होंगे ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर। जी हां दोस्तों, ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर के लॉन्च होते ही कई लोगों ने इसकी बुकिंग शुरू कर दी थी। ऐसे में अब इंतजार है तो उसे पाने का। ओला ग्राहकों को अपने नए स्कूटर का और इंतजार नहीं करना पड़ेगा। कंपनी ने इसी महीने की शुरुआत में अनाउंस किया था कि वो देश में एस वन और S one pro electric scooter की डिलीवरी 15 दिसंबर से शुरू करेगी। इसके अलावा ओला सीईओ ने भी ट्वीट कर अपने ग्राहकों को खुशखबरी दे दी है। उन्होंने कहा कि गड्डी निकल चुकी है, यानी ग्राहकों को उनके स्कूटर मिलने शुरू हो जाएंगे। आपको बता दें दोस्तों, कंपनी ने हाल ही में अपने ग्राहकों को ओला ई स्कूटर की डोर स्टेप राइड सर्विस दी थी, जिसके बाद से ग्राहकों के अंदर इसे पाने की इच्छा और बढ़ गई है। तो यह थी दोस्तों आज की सभी महत्वपूर्ण बड़ी खबरें। और दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की, जिसका जवाब देकर आप बन सकते हैं एक शानदार उपहार के विजेता। तो दोस्तों आज का सवाल है, भारत के वर्तमान शिक्षा मंत्री का नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, अगर आपको इस सवाल का जवाब आता है तो तुरंत कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बटन भी दबा लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।